Hello dear students, welcome back to Mahesh Chirde sir youtube channel. तो आज की इस वीडियो में हमने क्लास एट का जो चैप्टर नंबर टेन शुरू किया था Cell and Cell Organelles, उसको ही हम कंटिन्यू करेंगे। मतलब पार्ट वन में हमने page number sixty seven and page number sixty eight का थोड़ा सा हाफ पोर्शन देखा था, जिसमें हमने Cell wall and Cell membrane के बारे में इंफॉर्मेशन डिस्कस की थी और कुछ क्वेश्चंस थे। ओके, तो उसको ही कंटिन्यू करेंगे और पेज नंबर सिक्सटी नाइन और उसके बाद का थोड़ा सा कंप्लीट करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को बाद में लाइक कर देना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो हमने प्रीवियस लेक्चर में जो पढ़ा था पार्ट वन में, उसको थोड़ा सा रिवाइज रिवाइज करेंगे और बाद में नेक्स्ट हम शुरू करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ओके, तो जो प्रीवियस लेक्चर हुआ था उसमें हमने पढ़ा था Cell वॉल और Cell मेम्ब्रेन के बारे में, और उसके बाद उसका डिफरेंस लिया था हमने और डायग्राम्स भी देखे थे। तो एक बार वो डिफरेंस रिवाइज करेंगे थोड़ा, Cell wall and Cell membrane के बीच में क्या क्या डिफरेंसेस है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले स्ट्रक्चर में क्या क्या डिफरेंस है ये देखेंगे। तो Cell वॉल मतलब क्या है, it is the elastic and strong membrane, means it is the elastic and strong coat, sorry membrane नहीं कोट है। इलास्टिसिटी तो रहेंगी लेकिन ये क्या रहेगा, टफ रहेगा, मतलब स्ट्रॉन्ग कोट रहेगा। उसके बाद जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है या Cell मेम्ब्रेन है, इट इज द थिन, मतलब पतली मेम्ब्रेन रहेगी, and fragile, fragile means delicate, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, डेलिकेट, मतलब नाजुक मेम्ब्रेन रहेगी plasma membrane, and elastic, elastic covering. So what is plasma membrane? It is the thin, fragile and elastic covering. Fragile means delicate. Cell wall is compose of carbohydrates. कौन से टाइप के carbohydrates? Which carbohydrates? Like cellulose and pectin. कौन से कार्बोहाइड्रेट से बनी हुई रहती है Cell wall? It is made up of cellulose and pectin. उसके बाद जो पॉलीमर्स है, कौन से polymers? Like lignin, suberin and cutin as per the need. जैसी Cell को ज़रूरत होगी वैसे ही उसमें कौन से कौन से पॉलीमर्स ऐड किए जाएंगे, ये पेक्टिन, सॉरी कौन से लिग्निन, सुबेरिन एंड क्यूटिन, ये पॉलीमर्स उसमें ऐड किए जाएंगे। ओके, उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बनी हुई रहती? Plasma membrane is made up of protein molecules which are embedded in two layers of phospholipids. अब इसका मतलब क्या होता है ये समझ लो। सबसे पहले आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि फॉस्फोलिपिड मतलब क्या होता और प्रोटीन मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। तो आप सबको मालूम है प्रोटीन मतलब क्या होता है, it is the essential component of our body.
हम हमारे बॉडी की जो एनर्जी मिलती, तो एनर्जी के लिए प्रोटीन बहुत ज़रूरी है, डेली एनर्जी के लिए, तो उसको हम प्रोटीन मॉलिक्यूल्स बोलेंगे। And they are embedded in two layers of phospholipids. Phospholipids, तो लिपिड्स मतलब क्या होता है? लिपिड मतलब ऐसा substance, lipid means all like oil like substance. Lipid मतलब क्या होता? ऑयल लाइक सब्सटेंस, ऑयल जैसा एक सब्सटेंस रहता है हमारे बॉडी में, उसको बोलते हैं हम लिपिड। तो वो किससे बनी हुई रहती? टू लेयर्स ऑफ फॉस्फोलिपिड। अब ये फॉस्फोलिपिड क्या है? फॉस्फोलिपिड मतलब ऐसे लिपिड्स कि जिसमें फास्फोरस ग्रुप रहेगा, ठीक है, सॉरी जिसमें फॉस्फेट ग्रुप रहेगा, उसको बोलते हैं हम फॉस्फोलिपिड। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, this is the structure of phospholipid. Phospholipid के दो पार्ट्स है यहाँ पर, हेड और टेल, ठीक है। और जो Cell मेम्ब्रेन है वो किससे बनी हुई रहती है? Bi layer phospholipid. Bi layer मतलब two layers, bi means two layers of किसके टू लेयर्स? फॉस्फोलिपिड के टू लेयर्स से बनी हुई रहती है Cell मेम्ब्रेन। ये फर्स्ट लेयर है, ओके, ये सेकंड लेयर है, दो लेयर से बने हुए रहते और बीच में क्या रहे थे, फंसे हुए यहाँ पर प्रोटीन्स फंसे हुए रहे थे। ऐसा रहेगा स्ट्रक्चर Cell मेम्ब्रेन का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स दिख रहा है आपको यहाँ पर, और दो लेयर दिख रहे हैं, एक ऊपर की लेयर एक नीचे की लेयर। ऊपर की जो लेयर है it is the layer of phospholipid, it is also the layer of phospholipid. ये दो लेयर्स किसके? फॉस्फोलिपिड्स के लेयर है, ठीक है। These two layers are of phospholipid. Phospholipids का मतलब क्या होता है? ऐसे लिपिड के जिसमें कौन सा ग्रुप है? Phosphate group, P O four group. अब ये क्या है आपको बाद में केमिस्ट्री में पता चलेगा। तो किससे बने हुए रहते? टू लेयर्स ऑफ फॉस्फोलिपिड, और बीच में क्या फंसे हुए रहते उनके? Proteins are embedded between two layers of phospholipid. Okay, तो ये तो फर्स्ट लेयर हो गई, ये सेकंड लेयर हो गई फॉस्फोलिपिड की, और बीच में जो फंसे हुए यहाँ पर क्या दिख रहे हैं आपको? प्रोटीन्स दिख रहे हैं। देखो टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स, ये ग्लोबुलर प्रोटीन, उसके बाद ये इंटीग्रल प्रोटीन दिख रहा है आपको, ये इंटीग्रल प्रोटीन है। उसके बाद ये ग्लाइको ग्लाइकोप्रोटीन, ऐसे स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, these are the glycoprotein. Then this is the alpha helix protein, ये आपको कॉइल जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा, उसको क्या बोलेंगे हम? Alpha helix protein. और ये जो नीचे जो दिख रहा है यहाँ पर, it is the peripheral protein. ये कौन सा प्रोटीन है? पेरिफेरल प्रोटीन, ये वाला है पेरिफेरल प्रोटीन। ओके, तो इतना डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको पता चले इसलिए मैंने आपको बता दिया। ओके, तो आप जब इलेवन ट्वेल्व में जाएंगे, Biology पढ़ेंगे, नीट के लिए स्टडी करेंगे, तब आपको अच्छे से पता चलेगा।
Cell वॉल में कौन से कौन से दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है? Two important components are pectin and cellulose. ये टू इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है Cell वॉल में। और नीचे जो दिख रहे हैं आपको ये Cell मेम्ब्रेन। चलिए अब स्ट्रक्चर के बाद देखते हैं इनके फंक्शंस में क्या क्या डिफरेंस है। Cell वॉल और Cell मेम्ब्रेन के फंक्शंस में क्या डिफरेंस है। So which are the functions of cell wall? First to support the cell, उसके बाद to protect the cell, then to prevent the entry of excess water in the cell. Okay, these are the three functions of the cell wall. कौन से कौन से फंक्शंस है? To support the cell, to protect the cell and to prevent the entry of excess water. जो ज़्यादा पानी आएगा Cell में उसको नहीं आने देना, एक इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी जवाबदारी है? Cell वॉल की है। ओके, उसके बाद Cell मेम्ब्रेन देखेंगे। Cell मेम्ब्रेन को क्या बोलते हैं हम? Selectively permeable membrane. Why selectively का मतलब क्या होता है? कुछ सिलेक्टेड सब्सटेंसेस है वो अंदर आने देगी और जो हार्मफुल सब्सटेंसेस है या फिर अनवांटेड सब्सटेंसेस है वो Cell के बाहर ही रखेगी। इसके क्या, इसलिए क्या बोलने का उसको? Selectively permeable membrane. Okay, it is useful molecule, sorry, because useful molecules of water, salt and oxygen enter the cell. जो यूजफुल मॉलिक्यूल्स हो गए सेल्स के लिए, जैसे कि वाटर हो गया, सॉल्ट हो गया, ऑक्सीजन हो गई, these molecules can enter the cell and unwanted exit the cell. जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगा? Cell के बाहर जाता। आप सबको पता है किसके बारे में? रेस्पिरेशन के बारे में। रेस्पिरेशन जो प्रोसेस है उसमें क्या होता है? ऑक्सीजन हम आ, आ, अंदर लेते और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते। मतलब जो सेलुलर रेस्पिरेशन है उसमें ऑक्सीजन अंदर लेते, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते, मतलब entry and exit of exit of gases है। ये किसकी जिम्मेदारी है? It is the function of cell membrane. Okay, उसके बाद है cell membrane also maintain homeostasis. अब ये क्या है होम्योस्टेसिस? मतलब <clears throat> आप सबको पता है, उस दिन बताया था मैंने लेक्चर में। होम्योस्टेसिस मतलब ऐसी एक कंडीशन कि बाहर का एनवायरनमेंट कैसा भी हो लेकिन Cell का अंदर का जो एनवायरनमेंट रही रहेगा वो कांस्टेंट रहना चाहिए, वो चेंज नहीं होना चाहिए। उसको क्या बोलेंगे हम? होम्योस्टेसिस। ओके, तो यहाँ तक बिल्कुल क्लियर सबका। चलिए नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं। यहाँ पे हमको एक क्वेश्चन पूछा है, can you tell how do substances travel in the cell. Cell में जो सब्सटेंसेस है वो ट्रैवलिंग कैसे करते हैं? मैंने अब मतलब अभी हमने पढ़ा कुछ देर पहले कि there is entry and exit of gases. Okay, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर जाती है, ऑक्सीजन गैस अंदर आती है।
तो ऐसे जो प्रोसेस है उनको क्या बोलते हैं हम, आ, उनको बोलते हैं हम एंट्री एंड एग्जिट, मतलब गैसेस एक्सचेंज बोलेंगे हम उसको, या फिर travelling of some substances in the cell. वो दो तरीके से होते हैं। कुछ ऐसे प्रोसेसेस है कि जिसमें एनर्जी का यूज़ होता है, सेलुलर एनर्जी का यूज़ होता है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, activities that consume the cellular energy. तो वो कौन से प्रोसेसेस है, एंडोसाइटोसिस एंड एक्सोसाइटोसिस। एंडो मतलब अंदर आना, एक्सो मतलब बाहर जाना। Cell के अंदर अगर सब्सटेंसेस आएंगे तो उसको एंडोसाइटोसिस बोलेंगे, और बाहर अगर सब्सटेंसेस जाएंगे तो उसको एक्सोसाइटोसिस ऐसा बोलेंगे। Okay, so what is endocytosis? To engulf और गल्प। गल्प मतलब निगल लेना, जैसे हम खाना निगल लेते या फिर खींच लेते अपनी तरफ, उसको हम बोलते गल्प और एनगल्फ। टू गल्प और engulf food and other substances from outer environment. Outer environment से बाहर से कुछ सब्सटेंसेस जो यूजफुल सब्सटेंसेस है वो Cell की तरफ खींच लेना अंदर, उसको बोलते हैं हम endocytosis. Okay, and what is exocytosis? To excrete waste materials out of the cell. जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है Cell में, मतलब यूजफुल सब्सटेंसेस अंदर लाने के बाद उसका यूज होता है, और जो वेस्ट मटेरियल Cell के अंदर तैयार होते हैं उनको बाहर निकालना भी ज़रूरी है ना, तो उनको बाहर निकालने की जो प्रोसेस है उसको क्या बोलने का, एक्सोसाइटोसिस। एक्सो मीन्स बाहर निकलना। तो ये जो दो प्रोसेसेस है, endocytosis and exocytosis, these are the activities that consume cellular energy. Very important, ध्यान में रखना। ये एक्टिविटीज कैसे है जिसमें सेलुलर एनर्जी कंज्यूम होती, इसलिए इन एक्टिविटीज को क्या बोलने का, एक्टिव एक्टिविटीज या फिर active processes. So what, how they are active processes? Because energy is consumed during this processes, endocytosis and exocytosis. चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, processes that don't consume cellular energy. अब कुछ ऐसे प्रोसेसेस है कि जिसमें सेलुलर एनर्जी कंज्यूम नहीं होती, मतलब एनर्जी का यूज नहीं होता, लेकिन वो प्रोसेसेस चालू रहते, कंटिन्यूसली शुरू रहते। इन प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम, पैसिव प्रोसेसेस। पैसिव मतलब क्या होता, that don't consume energy. Okay, these are the passive processes. These two processes are diffusion and osmosis. Which are the two processes which are passive processes? They are diffusion and osmosis. तो डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस के बारे में हमको अब डिटेल में थोड़ा पढ़ना है। Diffusion is nothing but the entry और exit of small molecules like oxygen and carbon dioxide. तो उसको हम बोल सकते हैं गैसियस एक्सचेंज। ओके, Gaseous exchange means it is the diffusion, gas का एक्सचेंज होना, जैसे ऑक्सीजन गैस Cell के अंदर आना, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड गैस Cell के बाहर जाना रेस्पिरेशन के बाद, उसको क्या बोलने का? डिफ्यूजन प्रोसेस बोलने का। Okay, this processes don't consume energy, hence they are called as passive processes. तो ये तो हो गया गैसेस के बारे में, जैसे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। कुछ प्रोसेसेस ऐसे हैं और एक प्रोसेस ऐसी है कि जिसमें एनर्जी का यूज़ तो नहीं होता, लेकिन उसमें गैस की जगह वाटर का यूज़ होता है। मतलब कुछ पानी, Cell को अगर पानी की ज़रूरत रहेगी तो Cell अपनी पानी तो अपनी तरफ खींच लेगा, ठीक है। और Cell में अगर ज़्यादा पानी होगा तो Cell के बाहर पानी चला जाएगा, और Cell में अगर बराबर पानी होगा तो Cell में अंदर पानी आएगा भी नहीं और बाहर जाएंगे भी नहीं, ठीक है। तो इसके हिसाब से सेकंड प्रोसेस जो है उसको बोलेंगे हम osmosis. What is the name of second process? Osmosis. तो what is osmosis? Travelling of water from a part with more water to the part of with less water. मतलब जहाँ से, मतलब जहाँ पे पानी का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, मतलब कॉन्सेंट्रेशन मतलब उसका अमाउंट समझो, Cell में जहाँ अगर पानी का अमाउंट ज़्यादा होगा तो उतनी ज़रूरत नहीं होगी, तो उसमें क्या कुछ पानी बाहर चला जाएगा। या फिर Cell में अगर पानी कम होगा तो Cell अपनी तरफ पानी खींच लेगा, उसकी जो मेम्ब्रेन है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं, वो क्या करेगी, पानी को एंट्री देगी। तो उसको बोलते हैं हम, मतलब ऐसे जो प्रोसेस है उसको क्या बोलने का, ऑस्मोसिस बोलने का। So what is osmosis? Osmosis is the travelling of water from a part with more water to a part with less water. Okay, through a selectively permeable membrane is osmosis. So what is osmosis? Traveling of water from a part with more water to a part with less water through a selectively permeable membrane. It is called as osmosis and it is a physical process with three possibilities. अब ये क्या है थ्री पॉसिबिलिटीज? अब तीन कौन से कौन से पॉसिबिलिटीज है, अब भी आपको मैंने एक्सप्लेन किया था थ्री पॉसिबिलिटीज। पहली जो पॉसिबिलिटी है, Cell के अंदर का पानी और बाहर का पानी दोनों का कॉन्सेंट्रेशन कैसे रहेगा, इक्वल रहेगा। सेकंड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, Cell में अगर पानी कम रहा तो Cell अपनी तरफ पानी को खींच लेगा। और तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि Cell में अगर एक्स्ट्रा वाटर हो गया है, कुछ ज़्यादा ही पानी हो गया है, तो Cell पानी अपनी तरफ, सॉरी, अपने से बाहर निकाल लेगा। तो there are three possibilities of osmosis. यहाँ पर एक एक्टिविटी दी है हमको कि four to five raisins in water and observe after an hour. Afterwards keep the same raisins in sugar solution and observe after an hour. Note down the observations and discuss in the classroom. तो क्या करना है हमको, चार से पाँच किशमिश लेना है, जिसको हम क्या बोलते हैं, रेजिन्स। ओके, तो वाटर में भिगा के रखना और एक घंटे के बाद उसको चेक करना। उसके बाद सेम रेजिन जो है, मतलब जो वाटर में रखे थे रेजिन्स है, पानी में रखे हुए, उसको ही निकालना और कहाँ पे रखना, शुगर सॉल्यूशन में रखना और शुगर सिरप में रखना और ऑब्जर्व करना एक घंटे के बाद क्या होगा। तो these are raisins kept in water. ये क्या है, रेजिन्स है जो पानी में भिगे हुए थे, एक घं-, एक घंटे के लिए पानी में भिगाए ये रेजिन्स। ओके, बाद में एक घंटे के बाद रेजिन्स अगर हमने चेक किए तो हमको पता चलेगा कि ये रेजिन जो है वो साइड में साइज में ऐसे बढ़ जाएंगे। ठीक है, उनकी साइज बढ़ जाएगी, मतलब क्या हो जाएगा, रेजिन्स विल एब्जॉर्ब वाटर और वो क्या हो जाएंगे, फूक जाएंगे। तो उसको बोलते हैं हम टर्जिड। टर्जिड मतलब क्या होता है, फूकना। तो after one and one hour if we observe the raisins, raisins become turgid, they will absorb water and their volume increases. Okay, उसके बाद क्या करना, ये रेजिन्स हमको क्या करना है, शुगर सॉल्यूशन में रखना है। यही रेजिन्स अगर हमने शुगर सॉल्यूशन में रखे तो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं कि size of
देखा सर मैंने दिखेगा उसको दस पंद्रह साल हो गए।
raisins decreases. Sugar solution में अगर ये रेजिन हमने रखे तो क्या हो जाएगा, size decreases.
हाँ तो मेरे को एक बात बताओ मैडम, अपने घर की जैसी बात, तुम कुछ नवे नहीं है, मैं कुछ नवा नहीं हूँ। अब देखो।
Initially raisins absorb water and they become turgid, मतलब उनकी साइज बढ़ गई, मतलब पानी सेल्स के अंदर आ रहा। ओके, उसके बाद जैसे ही पानी ज़्यादा हो गया, उनको अगर हमने शुगर सॉल्यूशन में रखा तो पानी Cell के बाहर चले गया, मतलब दे बिकम फ्लैसिड, फ्लैसिड हो गए। पहले टर्जिड हो गए थे और उसके बाद फ्लैसिड हो गए, मतलब चपटे हो गए, मतलब उनकी साइज कम हो गई। तो इसके हिसाब से हम तीन टाइप के सॉल्यूशन हमने देखे थे, hypertonic solution, isotonic solution and hypotonic solution. Okay, चलिए दे, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में हमको पूछा है wooden doors fit very tightly in rainy season, why does this happen? बताओ इसका रीजन क्या हो सकता है। सिंपल है, wooden doors fit very tightly because they absorb water in rainy season. In rainy season there is lot of moisture in water, sorry there is lot of moisture in environment, so means there is water cont-, uh, water vapor content and wooden doors absorb this water from environment and become turgid. वो क्या हो जाएंगे, फूक जाएंगे और इसकी वजह से वो टाइटली फिट होते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पेज। जो हमने थ्री टाइप्स के सॉल्यूशन देखे हैं, first is isotonic solution, the second is hypotonic solution and third is hypertonic solution. Okay, so what is mean by isotonic solution? किसको बोलेंगे isotonic solution? Medium outside and inside the cell has same proportion of water, then water doesn't go in or out. पानी Cell के अंदर भी नहीं आएगा और बाहर भी नहीं जाएगा। ऐसे सॉल्यूशन को क्या बोलना, आइसोटोनिक सॉल्यूशन। ओके, उसके बाद If the cell has less water than outside medium, water enters the cell. अगर Cell के अंदर पानी कम होगा तो बाहर का पानी Cell के अंदर आ जाएगा। This is called as endomosis. What is the process? Endomosis. For example, if raisins are kept in water, after some time they swell and become turgid. जो अभी हमने एक्टिविटी देखी थी, अगर रेजिन्स को हमने पानी में सोक किया, भिगाया, तो कुछ देर बाद उनकी साइज बढ़ जाती क्योंकि पानी के, पानी सेल्स के अंदर आ जाता। This process is called as endomosis. क्या बोलना है इस प्रोसेस को? एंडोमोसिस प्रोसेस बोलते हैं हम। देखिए यहाँ पर low water concentration inside the cell, cell के अंदर जो पानी की कमी हो गई, ठीक है, इसलिए क्या हो गया, Cell क्या करेगा, पाँच कुछ पानी एब्सॉर्ब कर लेगा, मतलब बाहर का पानी Cell के अंदर आ जाएगा। वाटर मूव्स इनसाइड, देखो पानी, बाहर का पानी Cell के अंदर आ गया। ये जो प्रोसेस है इसको क्या बोलते हैं हम? एंडोमोसिस। ओके, एंडोमोसिस। और ये टाइप का जो सॉल्यूशन है, इस सॉल्यूशन को क्या बोलेंगे हम? Isotonic solution. ओके, ऐसा जो सॉल्यूशन है उसको क्या बोलते हैं हम? Isotonic solution. And this process is called as endomosis. अब तीसरा जो सॉल्यूशन है that is the hypertonic solution. So what is mean by hypertonic solution? The cell has more water than the outside medium, so water comes out of the cell. मतलब पानी का कॉन्सेंट्रेशन अगर Cell के अंदर ज़्यादा होगा, if concentration of water is more inside the cell, then water comes out of the cell, and this process is called as exosmosis और प्लाज्मोलाइसिस। इस प्रोसेस को क्या बोलना? प्लाज्मोलाइसिस और एक्सोमोसिस। जैसे हमने यहाँ पर एंडोमोसिस बोला था, एंडोमोसिस मीन्स Cell के अंदर पानी आना, वैसे ही उसके अपोजिट एक्सोमोसिस मीन्स Cell के बाहर पानी जाना। Cell के बाहर पानी कब जाएगा? अगर Cell के अंदर ज़्यादा पानी होगा, मतलब वाटर कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगा, तो Cell के बाहर पानी चला जाएगा। इसलिए इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम? प्लाज्मोलाइसिस या और एक्सोमोसिस। इसका best example, if fruit pieces are kept in thick saturated sugar solution, water from fruit pieces enter the sugar solution. अगर हमने कुछ फ्रूट पीसेस लिए और उसको कट किया और कहाँ रखा, सैचुरेटेड शुगर सॉल्यूशन में रखा, तो क्या हो जाएगा? Water from fruit pieces enter the sugar solution, so the fruit juices, sorry, so the fruit pieces shrink after a while. If plant cell or animal cell is kept in hypertonic solution, water comes out the cell by the process of exosmosis and there is contraction of cytoplasm. Okay, तो फ्रूट पीसेस क्या हो जाएंगे? श्रिंक हो जाएंगे कुछ देर के बाद। मीन्स हम क्या बोल सकते हैं, जो प्लांट Cell या एनिमल Cell अगर हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में हमने रखे तो Cell के बाहर पानी आ जाएगा। इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम? एक्सोमोसिस प्रोसेस बोलेंगे। देखिए फ्रूट पीसेस है, फ्रूट पीसेस अगर हमने कहाँ रखे, सैचुरेटेड, यह है sugar solution, saturated sugar solution. इसमें अगर हमने फ्रूट पीसेस रखे तो कुछ देर बाद इस फ्रूट पीसेस का जो पानी है वो बाहर चले जाएगा, ठीक है, वाटर जो है इसका बाहर चले जाएगा। इसलिए इस प्रोसेस को क्या बोलना, एक्सोमोसिस। और ये जो सॉल्यूशन रहेगा, this solution is called as hypertonic solution. तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको क्लियरली बिल्कुल समझ में आ गया। अगर पूरा समझ में आ रहा है वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और एक प्यारा सा कमेंट कर लो। ओके, चलिए देखते हैं next part of the cell, that is cytoplasm. अब ये Cytoplasm मतलब क्या है, उसके लिए हमको एक एक्टिविटी करनी पड़ेगी। सबसे पहले वहाँ पे क्वेश्चन दिया है, कैन यू रिकॉल, जो पिछले साल तुमने पढ़ा उसको रिकॉल करो। Have you seen the fully turgid rectangular cells of onion peelings? आपने अनियन पीलिंग्स के सेल्स देखे हैं क्या माइक्रोस्कोप के नीचे, जो पिछले साल तुमको एक्टिविटी थी उसको थोड़ा रिकॉल करो। यह है अनियन पीलिंग्स, मतलब कांदे के छिलके, ठीक है। इसको अगर आपने माइक्रोस्कोप के नीचे देखा तो आपको ऐसे रेक्टेंगुलर सेल्स दिखेंगे, रेक्टेंगुलर सेल्स दिखेंगे आपको यहाँ पर। तो देखते देखते देख सकते हैं सेल्स ऑफ ऑनियन पीलिंग, ये रेक्टेंगुलर सेल्स, यहाँ का एक, यहाँ का रेक्टेंगुलर Cell, ये उसके Cell वॉल, न्यूक्लियस है, Cytoplasm है एंड वैक्यूल है। ये Cell दिया है ऑनियन का। So what is cytoplasm? Cytoplasm is fluid between the plasma membrane and nucleus. अब न्यूक्लियस मतलब क्या है, Cell का एक मेजर पार्ट है न्यूक्लियस, तो बाद में हम डिस्कस करेंगे उसके बारे में। तो सबसे पहले ये समझ लो what is mean by cytoplasm. Cytoplasm मतलब क्या होगा, ऐसा एक लिक्विड है, cytoplasm is a liquid which is present between plasma membrane and nucleus. It is moving thick, uh, sticky substance. ये क्या है, मूविंग मतलब मूव करते रहता है, जेली लाइक सब्सटेंस है and sticky substance. Many cell organelles, many cell organelles are suspended in the cytoplasm. Suspended मतलब क्या होता है, वहाँ पे फिक्स रहना। जो Cell ऑर्गेनिलीज है मतलब Cell के जो अदर पार्ट्स है, ऑर्गन्स है, वो कहाँ फिक्स रहेंगे, कहाँ सस्पेंडेड रहेंगे, Cytoplasm में। Okay, cytoplasm is the medium for cellular chemical reactions, very important. Cytoplasm is the medium for cellular chemical reaction. जो केमिकल रिएक्शंस होते रहते Cell में, उसका मीडियम कौन है, cytoplasm. The part of cytoplasm other than cell organelles is called as cytosol. So what is mean by cytosol? The part of cytoplasm other than cell organelles is called as cytosol.
मतलब जो पार्ट रहता Cytoplasm का Cell ऑर्गेनल्स छोड़ के, न्यूक्लियस वगैरह माइटोकॉन्ड्रिया ये सब छोड़ के जो remaining part gel like fluid रहता है उसको क्या बोलेंगे हम? Cytoplasm, सॉरी साइटोसोल। ठीक है, तो that is the major difference. Cytoplasm मतलब क्या होता, उसमें सब Cell ऑर्गेनल्स सस्पेंडेड है ऐसा फ्लूइड, लेकिन Cell ऑर्गेनल्स अगर हमने बाजू में किए जो लिक्विड बचेगा, जो लाइक जेल लाइक सब्सटेंस, उसको क्या बोलते हैं हम? साइटोसोल बोलेंगे। Okay, cytosol stores vital substances like amino acids, glucose, vitamins, etc. तो उसका काम क्या है साइटोसोल का? It store the vital, vital substances. Vital means essential substances, means they are important for cell. Essential substances like amino acids, glucose, vitamins, etc. In animal cells cytoplasm is more granular and dense. Dense मतलब क्या होता है? थिक। एनिमल Cell में जो Cytoplasm है मोर थिक रहेगा, ग्रैनुलर रहेगा। ग्रैनुलर मतलब उसमें स्मॉल स्मॉल पार्टिकल जैसा दिखेगा, वो थिक रहेगा। वाइल इन प्लांट Cell, लेकिन प्लांट Cell में क्या रहता? It is thin and most mostly push to the periphery due to a large central vacuole. तो आप सबको पता है कि जो प्लांट Cell है उसमें वैक्यूल बहुत बड़ी साइज का रहता, इसलिए उसका जो Cytoplasm है वो थिन तो रहेगा ही, लेकिन पेरीफेरी के उधर पुश होगा। पेरीफेरी मतलब क्या होता? जो छोटा सा पार्ट रहता उसको हम पेरीफेरी, वहाँ, वहाँ की तरफ पुश होगा। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो आई होप सबको वीडियो क्लियरली समझ में आ गया। नेक्स्ट वीडियो में हम Cell ऑर्गेनल स्टार्ट करेंगे, one by one cell organelles complete करते जाएंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो। ठीक है, तो thanks for watching, bye and take care of yourself.